मैं इस चीज़ की गंभीरता को समझता हूँ, इस चीज उस बंदे के लिए कितना बड़ा डिजास्टर हो जाएगा जब अपना डेटा स्टोर करने जा रहा है। आप इस चीज़ किसी के दो पैसे ज़्यादा बचाने के चक्कर में हमारे पास लोग आते हैं, लोगों के हाथ पैर ठंडे हो जाते हैं जब उनका डेटा लॉस होता है किसी हार्ड डिस्क में। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो स्वागत है आपका हमारी एक और वीडियो में। और पिछली SSD वाली वीडियो पे जो आप लोगों ने मुझे प्यार दिया है अपना, उसके लिए तो मैं आप लोगों का बहुत हृदय से आभारी हूँ। और दोस्तों, मेरी एक कोशिश रहेगी कि मैं सत्यता को आपके समक्ष इसी दृढ़ता से रखूँ। जो ज्ञान है उसके ऊपर सभी का अधिकार है। पैसा हर कोई मेहनत से कमाता है और सही गाइडेंस जो है वो हर इंसान को मिलनी चाहिए। और कमेंट सेक्शन को पढ़ने के बाद मैंने देखा कि आप लोगों को SSD क्या है ये सब चीज़ें तो क्लियर है। मेनली जो आप लोगों को जो कन्फ्यूजन है, जो आप लोगों के जो डाउट है वो ब्रांड्स को लेकर के हैं। आपको इस चीज़ का आइडिया नहीं है कि आपको आ, कोई किस ब्रांड के साथ जाना चाहिए, कौन सी SSD आपकी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करती है। और मार्केट में बहुत सारे ब्रांड्स होने की वजह से आपको भी थोड़ा सा एक दिमाग में कन्फ्यूजन हो गया है, क्योंकि जब आप किसी प्रोडक्ट को ख़रीदने निकलते हैं तो ऑनलाइन से लेकर के ऑफलाइन मार्केट तक हंड्रेड्स ऑफ ब्रांड्स हैं, जिसमें बहुत सारे हमारे जो पुराने लेगेसी ब्रांड्स हैं जिनका जो ओरिजिन है आउट ऑफ द कंट्री है, यानी कि भारत से बाहर है। और बहुत सारे जो इंडियन इम्पोर्टेड, जो बहुत सारे इंडियन ब्रांड्स हैं जो चाइना से एस एस डीज़ को इम्पोर्ट कर रहे हैं, उनका भी एक अलग ही लेवल पे एक छत्र राज चल रहा है। तो कमेंट सेक्शन में मैंने पढ़ा, मुझे ज़्यादातर लोगों के कमेंट जो मिले वो यही मिले कि लोगों को मार्केट में इंडियन ब्रांड्स ज़्यादा प्रेफर किए जा रहे हैं। जहाँ पे मेरी जो बात है वो मैं कंपनी से एक बात कहना चाहता हूँ कि जो कंज्यूमर है वो आपका प्रोडक्ट ख़रीद रहा है, आपके प्रोडक्ट में वो अपना डेटा स्टोर करने जा रहा है। आप इस चीज़ की गंभीरता को समझिए। अगर आप उनको हल्की क्वालिटी का प्रोडक्ट देंगे और सपोज़ करो उसका डेटा लॉस हो गया, उसकी SSD फेल हो गई, केवल किसी के दो पैसे ज़्यादा बचाने के चक्कर में, तो क्या होगा? आप ज़रा इस चीज़ उस बंदे के लिए कितना बड़ा डिज़ास्टर हो जाएगा। आप लोग जब SSD परचेज़ करते हो, आप लोग उसके अंदर अपना डेटा स्टोर करते हैं। डेटा स्टोर आप लोगों का कितना पर्सनल डेटा होता है, कितनी सारी मेमोरीज होती हैं, कितना सारा आपका पर्सनल रिकॉर्ड, फाइनेंशियल रिकॉर्ड उस SSD के अंदर कुछ भी हो सकता है। तो मैं कुछ ऐसा नहीं है कि मैं किसी पर्टिकुलर किसी ब्रांड के खिलाफ हूँ या किसी पर्टिकुलर किसी लॉबी के साथ हूँ, ऐसा नहीं है। मैं इस चीज़ की गंभीरता को समझता हूँ कि आप लोग SSD के अंदर जब आप उसको प्राइमरी स्टोरेज के तौर पे यूज़ करेंगे तो आपका, क्योंकि मैं data recovery भी करता हूँ, तो हमारे पास लोग आते हैं, लोगों के हाथ पैर ठंडे हो जाते हैं जब उनका डेटा लॉस होता है किसी हार्ड डिस्क में से। और एक गंभीर राय हर किसी को ये देता हूँ, सिंसियरली एक राय देता हूँ कि आप जब भी स्टोरेज डिवाइस को ख़रीदें, उसको परचेज़ करें, आप कभी भी 100, 200, 400 का लालच मत कीजिए। आप हमेशा अपनी तरफ से आप एक अच्छे ब्रांड के साथ जाइए। देखिए, हमेशा एक पुरानी कहावत है, कच्चा लालच हमेशा नुकसान देता है। तो अगर आप यहाँ पे पैसे बचाएंगे तो बाद में फिर आपका जो नुकसान होगा वहाँ पे आपको वो चीज़ भरनी पड़ेगी और हो सकता है दो गुना, तीन गुना, चार गुना, पचास गुना तक आपको जो है वो भरना पड़े। हो सकता है आप उसकी भरपाई कभी भी पूरी ज़िंदगी कर ही ना पाएँ। तो वीडियो को आगे बढ़ाते हुए आज मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी स्टोरेज डिवाइसेस लाया हूँ जिनको मैं रिकमेंड करता हूँ। मैं जो लोगों को बताता हूँ कि जिनके ऊपर एक्चुअली मेरा ट्रस्ट है। देखिए, मेरा ट्रस्ट कोई आज या कल में नहीं बना, मैं बहुत लंबे टाइम से इन एस एस डीज़ को जो है वो जब से ये मार्केट में आई हैं, मैं तब से इन एस एस डीज़ को लोगों के डेस्कटॉप, लैपटॉप्स में जो है वो इंस्टॉल करता आया हूँ, उनको अपग्रेड करता आया हूँ। और एज अ सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी मुझे इन चीज़ों की डीपली नॉलेज है। तो मैंने तो दोस्तों SSD अपने सिस्टम में तब लगा ली थी जब दो सौ चालीस जी बी की SSD मार्केट में आठ हज़ार रुपये की हुआ करती थी। और तब से इनके बारे में सुनते आ रहे हैं कि एक टाइम पर लोग कहा करते थे कि एक कार्ड आता है जिससे लैपटॉप की या डेस्कटॉप की जो कंप्यूटर की जो स्पीड है वो कई गुना बढ़ जाती है। तो इनके टच में तो मैं बहुत पहले से हूँ और काफ़ी लंबी मेरी एक स्टडी रही है इन ब्रांड्स को लेकर के कि कैसे कैसे ये ब्रांड्स आगे चल के इवॉल्व हुए हैं और कैसे कैसे इन्होंने अपनी टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट लेकर के आए हैं। तो जो मेरे ट्रस्टेबल ब्रांड्स हैं वो मैं एक एक करके आपको बताता हूँ और तीन कैटेगरी में हम अपने जो कंज्यूमर्स हैं उनको डिवाइड करेंगे। पहले वो जिनको केवल अपने लैपटॉप में एक SSD डलवानी है और उनको लैपटॉप का केवल बूटिंग टाइम फास्ट करना है, उनको उसमें डेटा नहीं स्टोर करना। दूसरी कैटेगरी हमारी वो रहेगी जो SSD को प्राइमरी स्टोरेज के तौर पर यूज़ करेंगे, उसके अंदर अपना डेटा भी रखेंगे और उससे अपने लैपटॉप या डेस्कटॉप यानी कि कंप्यूटर को, पर्सनल कंप्यूटर को अपग्रेड भी करेंगे। और जो तीसरी हमारी कैटेगरी रहेगी वो ये कैटेगरी रहेगी कि जो हमारे हार्डकोर यूज़र हैं, जैसे कि गेमर्स हो गए, क्रिएटर्स हो गए, वीडियो एडिटर्स हो गए, जो एक जो पर्सनल कंप्यूटर है, जो भी उनकी मशीन है, उसको एक हाई लेवल पे ले जा कर के उससे परफॉर्मेंस चाहते हैं। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा लंबा ना करते हुए मैं सबसे पहले उन कंज्यूमर्स पे आता हूँ कि जिनकी रिक्वायरमेंट केवल ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने की रहती है और वो एक अच्छा और ट्रस्टेबल और एक रिलायबल ब्रांड चाहते हैं, जिनसे उनके पुराने pc की जो स्पीड है वो अच्छी खासी इंक्रीज़ हो जाए, SSD फेलियर भी ना हो जल्दी से। और इस क्रम में जो है वो मैं सबसे पहले जो रिकमेंड करता हूँ वो ये एचपी की SSD है। बहुत अच्छी SSD है दोस्तों, बहुत ही कोई रेयर SSD फेलियर इसमें आता है और जो स्पीड है वो बहुत अच्छी है, बहुत स्मूथ ये सिस्टम को कर देती है। और इसके बाद जो मैं रिकमेंड करता हूँ वो ये पी एन वाई की SSD है। ये दोनों SSD मैं बहुत लंबे टाइम से पीसीज में इंस्टॉल करता आया हूँ और ये दोनों SSD मेरी बहुत ज़्यादा पर्सनली फेवरेट है। मतलब अगर मेरे को किसी को एक वन ट्वेंटी जी बी की या टू फोर्टी जी बी की SSD डाल के देनी है किसी पुराने लैपटॉप में और साथ साथ ये कैडी भी उसमें इंस्टॉल करनी है, तो मैं उसकी लैपटॉप में ये पी एन वाई या एच पी की SSD डालता हूँ। दोनों ब्रांड्स में वन टी बी तक आती है, तो आप चाहो तो वन टी बी में भी ले सकते हो, बट वन टी बी में जो मैं रिकमेंड करता हूँ वो कोई दूसरा ब्रांड है। तो ये मैं वन ट्वेंटी से लेकर टू फोर्टी जी बी तक ही इन दोनों को मैं रिकमेंड करता हूँ। ऐसा नहीं है वन टी बी में भी आप लगा सकते हैं, बट जो मैं वन टी बी में आपको बताऊँगा वो थोड़ा सा अलग हटके है। <clears throat> और इन दोनों ब्रांड्स में आपको N V M E storage भी मिल जाएगी, तो आप उनके लिए भी जा सकते हैं। अगर one twenty eight two fifty six ही अपग्रेड करना है तो उसमें भी जा सकते हैं। बल्कि एच पी की जो N V M E S S D आती है, ये जो आती है ये बहुत अच्छी क्वालिटी की है। आप यकीन नहीं मानेंगे इतना स्मूथ ये परफॉर्म करती है। एच पी ने बहुत अच्छी SSD बनाई है। पर्सनली मैंने बहुत सारे गेमिंग pc इसमें बिल्ड करे हैं, मैं इस SSD से बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड हूँ। तो आप फाइव हंड्रेड जी बी या वन टी बी में भी आप एच पी के S S D N V M E में आप आराम से लगा लीजिए बिना किसी हिचकिचाहट के। उसके बाद अगर हम चलते हैं आगे तो फाइव हंड्रेड जी बी और फाइव हंड्रेड जी बी प्लस, तो फाइव हंड्रेड जी बी प्लस में जो SSD रिकमेंड करता हूँ वो क्रूशियल की SSD रिकमेंड करता हूँ। इसमें ये फ़िलहाल मेरे पास एन वी एम ई है पी वन, इसमें बी एक्स और एम एक्स करके दो SATA SSD भी आती हैं। तो बी एक्स तो मैं ज़्यादा रिकमेंड नहीं करता, बट मैं एम एक्स रिकमेंड करता हूँ। एम एक्स जो है वो बहुत अच्छी SSD है, क्रूशियल यू एस ए का ब्रांड है और पर्सनली मेरा बहुत ट्रस्ट फेवरेट ब्रांड है। मैंने अपने पर्सनल लैपटॉप में भी क्रूशियल की M X five hundred one T B install की हुई है और बहुत मेरा इंपॉर्टेंट डेटा रहता है, हर व्यक्ति का डेटा इंपॉर्टेंट होता है, तो मैंने पर्सनली अपने लैपटॉप में डाली है तो कुछ सोच समझ के ही डाली होगी। इस ब्रांड की जो तुलना करता हूँ मैं वो सैमसंग जैसे ब्रांड से करता हूँ। इनकी अपनी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, अपनी मैन्युफैक्चरिंग आर एन डी इनकी टीम है और एक बहुत लंबा इनको एक्सपीरियंस है मार्केट में सेमी कंडक्टर्स के मामले में, तो बहुत रिफाइंड टेक्नोलॉजी ये लोग प्रोवाइड करते हैं। आप इजीली क्रूशियल के ऊपर फेथ कर सकते हैं। उसके बाद जो मैं <clears throat> रिकमेंड करता हूँ वो टू फोर्टी जी बी से लेके फाइव वन टू जी बी तक, यानी कि पाँच सौ बारह जी बी तक मैं ये एडेटा ब्रांड भी कई लोगों को प्रेफर कर देता हूँ। ये ब्रांड भी अच्छा है, ताइवान का ब्रांड है, अवेलेबिलिटी इसकी भी हर जगह आपको हो जाएगी। काफ़ी सही प्राइस में ये SSD आपको मिल जाएगी, बहुत सही प्राइस में बहुत अच्छी SSD, बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी ये लोग डिलीवर करते हैं। तो ये ब्रांड भी आप कंसीडर कर सकते हैं। ब्रांड्स अलग-अलग मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ कि आप कहीं पे कोई ब्रांड नहीं अवेलेबल है तो किसी दूसरे में आप चले जाएं। इसके बाद जो दोस्तों मेरा एक पर्सनल फेवरेट जो मेरे दो ब्रांड आते हैं वो हैं <clears throat> एक ये गीगाबाइट और दूसरी है डब्ल्यू डी ब्लू। यार बहुत अच्छी SSD है। अगर कहीं से आपको गीगाबाइट की SSD मिले, आप मतलब इसको वन टी तक भी लगा सकते हैं। मैं रिकमेंड करता हूँ आपको, आप इसमें अपना डेटा स्टोर करिए, कुछ भी करिए। देखिए एक बात का ध्यान रखिए, ये सब इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं, फेल कुछ भी हो सकता है, है ना। बड़े बड़े साइंटिस्ट जो नासा के साइंटिस्ट हैं, उन तक के जो मिशंस हैं वो तक फेल हो जाते हैं, उनके रॉकेट्स हवा में ब्लास्ट हो जाते हैं, गिर जाते हैं, कई सारे एस्ट्रोनॉट्स मर गए इस चक्कर में। तो देखिए फेलियर तो कहीं पे भी हो सकता है, लेकिन हमारा जो प्रयास होना चाहिए वो ये रहना चाहिए कि हमारी तरफ से कोई भी गलती या हमारी तरफ से कोई गुंजाइश ना रहे। तो इसलिए पर्सनली जो मैं रिकमेंड करता हूँ लोगों को, अगर उनको कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो मैं डब्ल्यू डी की SSD रिकमेंड कर देता हूँ। ये एक ऐसा ब्रांड है जो इजीली पूरे इंडिया में अवेलेबल है, पूरे इंडिया में इनके सर्विस सेंटर्स हैं, फाइव इयर्स वारंटी में SSD आती है और डब्ल्यू डी बहुत ही रिफाइंड टेक्नोलॉजी तक अब ये पहुंच चुका है। बहुत सारे अपग्रेड्स इन्होंने अपने हार्डवेयर्स में किए हैं, अपने फर्मवेयर में किए हैं। इसके साथ आपको एक सॉफ्टवेयर भी मिलता है डब्ल्यू डी की तरफ से कि जिसमें आप अपनी हार्ड डिस्क की हेल्थ को देख सकते हैं कि आपकी हार्ड डिस्क की जो हेल्थ है वो कहाँ पर है। अगर हेल्थ डाउन होने लगे तो आप उससे अपना डेटा जो है वो कॉपी कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों एक ब्रांड ऐसा आता है जिसके बारे में आपने कम सुना होगा, बट आप जान के चौंक जाएंगे कि ये ब्रांड हिकविजन बहुत अच्छा ब्रांड है। इसमें मैंने बहुत सारे गेमिंग पीसीज बिल्ड किए हैं और कई लैपटॉप्स में मैंने इनकी वन टी बी और five hundred G B S S D install की है। यार इस ब्रांड के बारे में एक बात बताता हूँ आपको कि ये सैमसंग की SSD है, N V M E. S S D का जब नाम लिया जाता है तो किंग सैमसंग को माना जाता है। तो सैमसंग जो है वो thirty five hundred M B P S की स्पीड ऑफर करता है और उससे हज़ार रुपये कम के डिफरेंस में ये हिकविजन की E three thousand S S D with five years warranty आपको thirty five hundred M B P S की ही स्पीड ऑफर करती है। तो जो हिकविजन ब्रांड है वो चाइना का ब्रांड है। एक मिनट के लिए आप चाइना को हटा दीजिए कि देखिए ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक्स चाइना से ही आ रहे हैं, तो इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर आप एक मिनट के लिए मेड इन चाइना वाला कंसेप्ट अगर हटा दें तो हिकविजन अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है और बहुत बड़ी इनकी एक आर एन डी टीम है। ये सर्विलांस सेक्टर में भी एक किंग की तरह माने जाते हैं। तो अगर आप सैमसंग नहीं लगाना चाहते और thirty five hundred M B P S में आपको कोई अच्छी स्पीड वाली SSD चाहिए तो आप हिकविजन में भी जा सकते हैं। इसकी अवेलेबिलिटी के लिए मैं ये श्योर नहीं हूँ कि ये पूरे ऑल ओवर इंडिया आपको मिल जाएगी, और थोड़ा सा DEHRADUN में तो सर्विस सेंटर है इसका, बट इसके साथ थोड़ा सर्विस का इशू है। तो ये आपके लिए ऑप्शनल है, चाहे तो लगा सकते हैं, नहीं लगाना चाहे तो नहीं लगा सकते। इसकी जगह पे अगर आप चाहते हैं लगाना तो आप ये सैमसंग की जो SSD आती है ये आप लगा सकते हैं। तो मतलब NVMe में जो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ वो सबसे टॉप पे मैं रिकमेंड करता हूँ सैमसंग, फिर मैं रिकमेंड करता हूँ आपको डब्ल्यू डी, उसके बाद मैं रिकमेंड करता हूँ आपको एच पी और उसके बाद मैं आपको रिकमेंड करता हूँ गीगाबाइट। SSD ऐसा नहीं है कि ख़राब है, जो मैंने, ये मैंने आपको अवेलेबिलिटी, सर्विस सेंटर्स और इनकी परफॉर्मेंस के हिसाब से बताया है। तो ले लें आप कोई सी भी, आपको क्वालिटी हमेशा सेटिस्फैक्ट्री ही मिलेगी। लेकिन जो किंग है वो अपना सैमसंग ही माना जाता है। इसके बाद दोस्तों हम आते हैं <clears throat> और क्रूशियल की SSD भी, क्रूशियल की SSD भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है, आप आराम से आँख बंद करके इसको लगा सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हम आते हैं उन हार्डकोर यूज़र्स के ऊपर जिनको अपनी SSD से हार्डकोर परफॉर्मेंस चाहिए, तो उनको मैं दो ही ब्रांड रिकमेंड करता हूँ। पहला है सैमसंग का, इसमें ये वाला जो है वो SSD 980 है। आप इसमें एक प्रो वाला वर्जन आता है वो वाला ले सकते हैं, और डब्ल्यू डी की एक ब्लैक SSD आती है। देखिए सैमसंग और डब्ल्यू डी ब्लैक, यानी कि सैमसंग प्रो और डब्ल्यू डी ब्लैक और नॉर्मल वाली सैमसंग भी एक महंगी SSD है, हर कोई बंदा इसको अफोर्ड नहीं कर सकता। तो इनको वही बंदे अफोर्ड करें कि जो अपने कंप्यूटर से एक नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस चाहते हैं और उसको एक, एक लिमिट तक उसको पुश करना चाहते हैं, तो वही लोग सैमसंग की SSD लगाएं। वरना जो आपका जो काम है वो डब्ल्यू डी ब्लू, एच पी और क्रूशियल और ए डेटा इन सब में हो जाएगा। लेकिन अगर आपको एक बहुत हाई लेवल परफॉर्मेंस चाहिए अपनी SSD से तो सैमसंग और डब्ल्यू डी ब्लैक ही आप लगाएं, क्योंकि यही दो SSD मैंने पाई हैं जो बहुत ज़्यादा लोड को ईजिली हैंडल कर लेती हैं। देखिए ये जो मार्केट में लोकल इंपोर्टर्स होते हैं, इनकी मार्केट में, ऑफलाइन मार्केट में बहुत अच्छी पकड़ होती है। तो आप ये लोग बहुत high profit margin local dealers को जो है वो देते हैं, तो ताकि जो लोकल डीलर्स हैं वो इनका माल बेचने के लिए मजबूर हो जाएं, क्योंकि देखिए पैसा कौन नहीं कमाना चाहता। लेकिन यार यहाँ पे ये चीज़ बिल्कुल गलत है। देखिए जो SSD है या जो भी हार्ड ड्राइव्स वगैरह हैं उसमें लोगों का डेटा स्टोर रहता है, उसमें मेमोरीज स्टोर रहती है लोगों की। तो अगर दो पैसे के लालच के चक्कर में अगर लोगों की मेमोरीज़ के साथ, लोगों की इंफॉर्मेशन के साथ या लोगों का जो भी डेटा है अगर उसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ किया जाएगा तो ये बिल्कुल ही गलत है। अब आ जाते हैं उन लोगों के ऊपर जिनका बजट थोड़ा सा टाइट है, तो वो लोग अगर किसी इंडियन ब्रांड में जाना चाहते हैं तो वो लोग जेब्रोनिक्स ख़रीद सकते हैं और फॉक्सिन ख़रीद सकते हैं, और अगर मैं सजेस्ट करूँ तो आई बॉल में जा सकते हैं। देखिए अगर आपका बजट सीरियसली टाइट है तो ही इन ब्रांड्स को पिक कीजिएगा, और ज़्यादा बड़ी मेमोरी की SSD आप मत यूज़ कीजिएगा इसमें। अगर ज़्यादा बड़ी मेमोरी की SSD अगर आप यूज़ करेंगे और वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आती है तो फिर आपके साथ दिक्कत हो जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। देखिए जो इंडियन ब्रांड्स हैं वो भले ही इस फील्ड में अच्छा ना कर पा रहे हों, लेकिन आईटी सेक्टर में एक फील्ड ऐसा है जहाँ पे जो इंडियन ब्रांड्स हैं उनका जो काम है वो बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएबल है।
तो नेक्स्ट वीडियो में उसी के ऊपर लेके आऊँगा कि इंडियन ब्रांड्स ने एक रिमार्केबल काम ऐसा किया है कि जिसके लिए तो उनको एक लाइक बनता ही है। तो SSD को छोड़ के कई चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पे लोग काफ़ी, इन लोगों ने काफ़ी मेहनत की है और उससे लोगों का बहुत फ़ायदा हुआ है। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।